UTTAR PRADESH में अवैध धर्मांतरण को लेकर के योगी सरकार कानून लेकर के आई, उसके बाद से लगातार जो है बड़ी कार्रवाई भी की जा रही है। किस तरह के आंकड़े हैं, कितनी कार्रवाई की गई है, यूपी पुलिस का कितना बड़ा इसमें योगदान रहा है, मेरे साथ खुद ADG law and order Prashant Kumar sir मौजूद है, हम उनसे बात करेंगे। सर, क्या कहेंगे इस पर?
किस संबंध में?
जो सर अवैध धर्मांतरण को लेकर के अब तक कार्रवाई की गई?
अवैध धर्मांतरण के, के लिए एक विशेष कानून UTTAR PRADESH में लागू है और राज्य सरकार की शीर्ष प्राथमिकता पर यह सब्जेक्ट था, क्योंकि इसके कारण जगह-जगह पे सामाजिक तनाव, सामाजिक सद्भाव बिगड़ने के केसेस आए थे। पूर्व में जो भादावी के धाराओं में ही कार्रवाई होती थी, बाद में जब ये स्पेशल एक्ट आया है और उसमें ज़्यादा दंड और ज़्यादा ज़्यादा सज़ा का प्राविधान और जो लोग सहयोगी होते हैं उनको दंड का भी प्राविधान इसमें किया गया है। जब से ये कानून आया है तब से अभी तक लगभग दो सौ इक्यानवे केसेस दर्ज किए गए हैं और इसमें 500 से अधिक गिरफ्तारियां भी की गई हैं और इसमें 210 केसेस में हम लोगों ने चार्जशीट भी कोर्ट में दाखिल कर दी हैं, कुछ अभी विवेचनाधीन है। और इसमें से ऐसे 150 केसेस हैं जिसमें <clears throat> पीड़िता ने इस चीज़ को तस्दीक किया है अपने बयानों में कि इनके द्वारा इसमें उनके ऊपर धर्म परिवर्तन का दबाव था। तो ये दर्शाता है कि <clears throat> ये एक बहुत बड़ा, बड़ी एक साजिश के तहत लोगों को परेशान किया जा रहा था और इस कानून के आने से काफ़ी राहत है। इसके अतिरिक्त अन्य धर्मांतरण का भी एक मुद्दा अखिल भारतीय लेवल पे UTTAR PRADESH के एटीएस ने पर्दाफाश किया था, जिसमें दिव्यांग लोगों के साथ उनको पैसे की लालच दे के धर्म परिवर्तन लोग कराते थे। में कई महत्वपूर्ण गिरफ्तारियां भी की गई थी, 30 से अधिक, और जो मुख्य आरोपी हैं आज तक सलाखों के पीछे हैं और उनके अभियोजन की लगातार कार्रवाई हमारे स्तर से की जा रही है।
सर, अगर जिलेवार बात करें तो कौन कौन से ज़िले हैं जहां पर कितने मुकदमे दर्ज किए गए?
जिले कुछ एरियाज़ हैं जहाँ कुछ ज़्यादा है, कुछ कम है। मैं तो आपको एक पूरे स्टेट लेवल की बात बता रहा हूँ और जहाँ भी इस तरह की ज़्यादा केसेस आ रहे हैं वहाँ स्थानीय स्तर पे काउंसलिंग इत्यादि की भी चीज़ें हो रही हैं, लोगों को अवेयरनेस भी बढ़ाया जा रहा है। इसमें सभी वर्ग के लोगों का सहयोग भी प्राप्त हो रहा है कि कोई भी ऐसा कृत्य समाज में न हो जिससे कि शांति व्यवस्था या कानून व्यवस्था की स्थिति उत्पन्न हो।
सर, यूपी पुलिस की तरफ से कोई ऐसी अपील ताकि उसका कुछ असर हो, लोगों को कैसे इसमें जो है राहत मिले, लोग कैसे बच सकते हैं, खासकर अगर लड़कियों की बात करें, महिलाओं की बात करें?
नहीं, हमारे यहाँ तो कानून है और जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है उसके तहत काफ़ी इस तरह की चीज़ें बढ़ रही हैं, क्योंकि इसमें कोई बाउंड्री नहीं है, कोई वायरलेस सिस्टम है, आप कभी किसी के भी संपर्क में रह सकते हैं। लोग अपना नाम बदल के, छद्म वेश बना के और धर्म बदल के भी लोग इस तरह की चीज़ें करते हैं। ऐसे भी दृष्टांत आए हैं। तो इस पे जागरूकता हम लोग लगातार जो सोशल मीडिया या कि जब लोगों को ट्रेनिंग देते हैं तो ये सब चीज़ों से भी उनको अवगत कराते हैं, ताकि कोई भी व्यक्ति, कोई भी बालिका, कोई भी महिला इस तरह के साइबर बुलिंग के कल को दोस्ती करने के बाद से उनको धमका के उनसे पैसे लेना या इस तरह की बातें हों, तो इस ट्रैप में ना आए। तो लगातार जो हमारी साइबर ट्रेनिंग्स चल रही हैं उसमें इन चीज़ों को भी एजुकेट किया जाता है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो बिल्कुल जो जिस तरह से मामले आए हैं उस पर कार्रवाई भी की है और यूपी पुलिस द्वारा लगातार इस पर एक्शन लिया गया है। एक बड़े आंकड़े हैं जब मुकदमे दर्ज किए गए हैं, आरोपियों की गिरफ्तारी की गई है और ये भी लगातार कोशिश की जा रही है कि जिस तरह से लोग जो है अपना नाम बदलते हैं, धर्म बदलते हैं, उसके बाद जो है लोगों को फंसाने काम किया जाता है। तो कहीं ना कहीं जागरूकता की भी आवश्यकता है। सोशल मीडिया पर खास जो है कहीं ना कहीं जो है अलर्ट रहने की आवश्यकता है, ताकि ऐसे लोग जो है ऐसे लोग जो है उसमें जाल में ना फंसे, उनके झांसे में ना आए। कैमरा पर्सन आशीष सातन का Bharat Samachar, लखनऊ।